मेरे चैनलर पर आप सबी का स्वागत है उजिन से करीब 51 किलोमेटर धूर बड़नगर शेहर में 400 फीट की उजाई पर कले में स्थित है नागनेचा काली माता का मंदिल 1000 साल पुराना मंदिर बचाय जाता है 25 शातापदी में मालवा के सुल्तान महमूद खिल्जी से जागिर में पराप्त नोलाई में वर सिंग ने इस कले का दर्मान करवा कर इसमें अपनी कुल देवी नागनेचा काली माता का मंदिर बनाया प्रान प्रचिष्टा कर रही थी मा काली की मूर्थी के देखने भर से हमें लगता है कि मां हमें देख रही है और मां के होटों से जांकते दांत हमें आगर्शित करते हैं मां का सुन्दर रूप निवहाते हैं इस तान पर धर्म का अनुका संगम नदर आता है यहां नागने चा काली का मंदिर है और सामने ही चांद शा वली बाबा की दरगा है यहां पर बिना किसी विवात के दोनों धर्मों के लोग पहुंचते हैं और दर्शन करते हैं रेलवे शेशन से निकट सित इस किले में शार्दी नौरात्री में हर साल नो दिनों तक मिला लगता है मिला उसों में विविन संस्क्रतिक, सायतिक, दार्मिक और खेल कुद की गदिर विदियां शामिल होती है मा काली की मुर्थी देखने भर से मन प्रथन हो जाता है कार्शा मंदिर उसमें मा काली और भूले शंकर विराटमान है इस मंदिर में नो दरगाओं के होटो ले गए हैं उनकी सास्विर है मुर्थी ये सेमू क्रगड है इसी ने स्थावितनी करी है सेमू क्रगड है यहां पर कोई राजा रिता था उसको माने सोबने दिया था जिए मैं यहां प्रगड होना चाहती हूँ अजय ने स्थावितनी को प्रगड होना तो अजय को ने प्रगड होना है महां के नो रूप यहां ए रग्याजान में यह नुरात्री में नुरात्री में आपको मान नो अलग-अलग घर्षन देती है और अगर यू देखेंगे आप तो यू भी शोबे का अलग, रुपाय का अलग, राम का अलग, मा अपना अधर्शन देचा सरुभ बता कुछ हाया अई था पुराना मंदीर है ये ये याठकुस समाझ की और नागने का माता का नाम सर प्रसिद्दय माताजी का मंदीर है कुकि उनके पूल देवी है यह एक पूल देवी है यह एक माताजी का जो मिला वरात आए माकाली माता की मंदिर में आने पर भक्तों की सारी मरादें पूरी होती है और मन प्रसन होता है भक्ती भाव से हम मा की आरती भी करते हैं सारी चुनरी प्रसाद और नार्यल चड़ाए जाते हैं अजारों की संध्या में लोग आकर मा का आशुरवात लेते हैं बहुती चमतकारी मंदिर दो प्रसाद दूर्ड़ाए जाते हैं बहुती चमतकार्ड़ राव से हम जाव से रायती हैं धुती चमतकार्ड़ाए जाओ एंदक्यात व्यक्त, दो राव रहाते। झाल झाल